Hello everyone, welcome back to my new video. मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बोला था कि मैं अपने China वाले घर की Housetour दूंगा, तो आज वो दिन आ गया। आज मैं आप लोगों को China वाले घर की Housetour देने वाला हूँ। तो गाइस डायरेक्टली गेट से एंट्री के बाद मेरी आ जाती है हॉल, जहां पर मैं बैठकर अपना स्पेयर टाइम टीवी देखता हूं और अधिकतर मैं खाना यहीं पर बैठकर सोफ़ा पर खाता हूं। और यहाँ पर है मेरी गिटार, यहाँ पर है वाटर फिल्टर और ये है फ्रिज। और साथ में ये एक कॉर्नर है जहाँ पर मैं अपना सारा गैजेट्स, लैपटॉप, आईपैड और मोबाइल फ़ोन्स चार्ज। तो ये है बेसिकली मेरा हॉल। और साथ ही में हॉल के बाद हम लोग जाते हैं, आगे बढ़ते हैं तो आता है ये वॉश बेसिन का एरिया, जहाँ पर मैं सुबह सुबह उठकर ब्रश करता हूँ और अपना फेस वॉश करता हूँ और यही सब। तो ये है एक एरिया और साथ में है ये एक लॉबी जहाँ से मैं अंदर जाता हूँ। और इधर साइड में है मेरी किचन। तो इधर साइड में है गाइस मेरी किचन, जहाँ पर मैं तो बहुत कम ही आता हूँ, बहुत कम ही खाना बनाता हूँ। मुश्किल से मैं कभी-कभी अंडा उबाल लेता हूँ और नहीं तो मैगी बना लेता हूँ, और कभी-कभी संडे को कुछ-कुछ खाना बनाता हूँ जब शौक होता है। बट मम्मी लोग का फेवरेट जगह किचन। तो ये मेरा एक किचन है जहाँ पर सारा सारा यूटिलिटीज़ अवेलेबल है। माइक्रोवेव है, राइस कुकर है, टोस्टर है, सैंडविच मेकर है, सब कुछ है। और आगे बढ़ेंगे तो आगे में है मेरा बेडरूम। तो गाइज़ ये है मेरा बेडरूम जहाँ पर मैं रिलैक्स करता हूँ, सोता हूँ यूजुअली क्लास से थकने के बाद। और साथ ही में है एक विंडो, जहाँ विंडो के सामने में मैंने कुछ कुशन्स और मैट्रेस लगा दिया है। वहाँ से बाहर की व्यू देखने में सुबह सुबह बहुत अच्छा लगता है और साथ में कॉफ़ी पीने में। तो ये है मेरा एक मीडियम साइज बेडरूम और इसकी कलर कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। और बेसिकली सबसे अच्छी गाइस इसकी जो लाइट है ये भी चेंज होती है हर समय अलग-अलग टाइप की। आप लोगों को पता नहीं चल रहा होगा तो मैं भी देखिए अभी येलो हो गई और अभी चेंज हो जाएगी, वाइट हो जाएगी। तो बेसिकली ये है मेरा बेडरूम। और यहाँ पर है एक छोटा सा कबर्ड जो कि बहुत ही मेसी है, अंदर में मेरा बहुत कपड़ा है, तो मैं खोल के आप लोगों को दिखाऊंगा नहीं क्योंकि यूजुअली मेरे को टाइम नहीं मिलता है कपड़ा तय करके रखने का, तो मैं ऐसे ही रख देता हूँ और यूजुअली संडे को मैं अच्छे से करता हूँ। तो गाइज ये है मेरा फेवरेट जगह मेरा यूट्यूब स्टूडियो, जहाँ पर मैं यूजुअली बैठकर यूट्यूब की कंटेंट वीडियो और लाइव और जो भी एडिटिंग होती है मैं यहीं पर शूट करता हूँ। साथ में ये बड़ा वाला फ्लैश लाइट, रिंग लाइट और ये है साथ में एक छोटा सा रूम और साथ ही में ये भी एक विंडो है जहाँ से बाहर की व्यू दिखता है। बट मैं यहाँ पर कुछ कुछ स्टोर का चीज़ बना दिया हूँ, कुछ कुछ बॉक्सेस हैं मेरे, कुछ बैग्स हैं और ये माइक्रोवेव है दूसरा वाला और कुछ कुछ है। तो यहाँ पर मैं एक तरह से स्टोर का बना दिया हूँ। अभी तो यहाँ पर माइनस चल रही है, माइनस सात है अभी के टाइम में, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हो ये है एक हीटर जो यहाँ पे भी है, जो मेरे बेडरूम में भी है, हॉल में भी है और वॉशरूम में भी है। तो ये हीटर बेसिकली रूम को हीट रखता है, गर्म रखता है। तो बाहर में अभी टेम्परेचर है माइनस सात और अभी मेरे घर की टेम्परेचर है ट्वेंटी सिक्स डिग्री। और गाइस सबसे मेन पार्ट मेरे घर की ये है बालकनी, जहाँ पर है वॉशिंग मशीन और यहीं पर मैं कपड़े धोकर ऊपर में टांगता हूँ सूखने के लिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, बहुत बड़ा स्पेस है यहाँ पे। तो यहाँ पर मैं यूजुअली बैठ के बाहर की व्यू देखता हूँ। अभी तो रात है, अभी गाड़ी नहीं चल रही है, बट इवनिंग टाइम में यहाँ की व्यू सुपर्ब रहती है गाइस, बिलीव मी सुपर्ब रहती है। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा और जो मेरे Vlogs देख रहे हैं पहले से तो वो लोग देखे होंगे Vlogs में, मैं यहाँ से काफ़ी सारा फुटेज लेता हूँ। तो यहाँ से व्यू सुपर रहता है और यहाँ पर बैठ के मैं कॉफ़ी भी पीता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं वहाँ कॉफ़ी रखा हुआ है। और गाइस जहाँ तक बात करें इस घर के रेंट के बारे में, तो मुझे पर मंथ इसका पच्चीस हज़ार देना पड़ता है इंडियन करेंसी में। और यहाँ की नियम पर मंथ देने वाली नहीं है, आपको एक बार में छः मंथ का पे करना होगा या तो तीन मंथ का पे करना होगा। तो मेरी घर की कॉन्ट्रैक्ट बनी है छः मंथ में, छः मंथ का एक बार में पे करने का, तो मुझे छः मंथ में एक बार पे करना पड़ता है। तो मेरे नेक्स्ट पे है फरवरी में, जबकि मैं उस समय इंडिया में रहूँगा, तो मैं बेसिकली जाने से पहले या आने के बाद पे करूँगा। साथ में वाटर बिल और इलेक्ट्रिक बिल मुझे खुद से पे करना पड़ता है, मैं वीचैट से डायरेक्टली रिचार्ज कर लेता हूँ। और यहाँ की प्रॉपर्टी फ़ीस देनी पड़ती है साल में एक बार, तो वो मेरा रेंट में ही इंक्लूडेड है, तो मेरे को प्रॉपर्टी फ़ी नहीं देना पड़ता। इससे पहले जहाँ पर मैं रहता था जिस घर में, वहाँ पर मुझे प्रॉपर्टी फ़ी अलग से देना पड़ता था। तो इस घर में मेरी कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से प्रॉपर्टी फ़ीस मेरे रेंट में ही इंक्लूडेड। और गाइस ये जो मेरे पीछे में हीटर है, तो इसकी मेरे को पेमेंट करनी पड़ती है हर अक्टूबर में। तो अक्टूबर में मैं पेमेंट करता हूँ स्क्वायर फीट के हिसाब से, इस घर की जितनी बड़ी स्क्वायर फीट है उसके हिसाब से मुझे पे करना पड़ता है। इसका चार्ज मेरे को लगा था पंद्रह हज़ार रुपया चार महीना का। तो चार महीना तक मेरा घर पूरा गर्म रहेगा, भले यहाँ पे माइनस ट्वेल्व जाए माइनस फिफ्टीन जाए, आप घर में आओगे तो आपको गर्मी ही लगे। तो गाइज I hope आप लोगों को मेरा ये घर का Housetour अच्छा लगा होगा। और सबसे बड़ी बात, I want to thank you to you all. मैं आप सभी को धन्यवाद बोलना चाहूँगा, क्योंकि कल तक जब मैंने लास्ट दो वीडियो डाला था उस समय मेरी तीन हज़ार सब्सक्राइबर थी और विद इन टू डेज मेरी पैंतीस सौ सब्सक्राइबर क्रॉस हो गई है। तो really I am glad enough and I am really very very thankful to you all कि मुझे सब्सक्राइब कर रहे हैं और मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। इसी तरीके से मुझे सब्सक्राइब और सपोर्ट करते रहें, मैं आप लोगों को कभी निराश नहीं करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Till then thank you for watching. मिलते हैं आपसे अलग वीडियो में। बाय बाय।